बच्चों, पिछले कुछ अध्यायों में हमने देखा कि जब कोई व्यापारी व्यापार करता है तो वो अपने व्यापार में बहुत सारी स्थायी संपत्तियों का प्रयोग करता है। स्थायी संपत्ति शब्द का प्रयोग हमने बार-बार कई अध्यायों में अलग-अलग आधार पर किया। इन स्थायी संपत्तियों में हमने देखा कि हम भूमि, भवन, मशीनरी, फर्नीचर इस तरह के संपत्तियों को शामिल करते हैं। पिछले कुछ दिन पहले मैंने अपनी एक कार पाँच लाख रुपए में बेच दी, जिसको मैंने दो साल पहले आठ लाख रुपए में खरीदा था। आप भी जब अपनी किसी इस तरह की संपत्ति, कोई कार या कोई फर्नीचर सेकेंड हैंड जिसे हम कहते हैं, यानी कि यूज़ करने के बाद जब बेचते होंगे तो आप देखते होंगे कि जितने में हम उसको खरीदे रहते हैं वो उतने में ही नहीं बिकती, बल्कि उससे कुछ कम मूल्य में बिकती है। ऐसा क्यों? हम ये मान लेते हैं कि वो सेकेंड हैंड वस्तु है, पुरानी हो गई है, हम उसको यूज़ करके बेच रहे हैं, इसलिए वो कम में बिक रही है। वास्तव में जब हमने उसको खरीदा, जितने में खरीदा और जितने में हमने उसको बेचा, इन दोनों के बीच का जो डिफरेंस है वही मूल्यह्रास यानी कि DEPRECIATION कहलाता है। जैसे मान लीजिए ए ने एक फर्नीचर बीस हजार रुपए में खरीदा एक जनवरी 2020 को और 31 दिसंबर 2022 को उसे आठ हजार रुपए में बेच दिया। खरीदा कितने में? बीस हजार रुपए में, और बेचा कितने में? सिर्फ आठ हजार रुपए में, यानी बारह हजार रुपए कम मिले। ये बारह हजार रुपए कहाँ गए? यही DEPRECIATION है, यही मूल्यह्रास है, मूल्य में होने वाली कमी यानी कि मूल्यह्रास। तो हम इस पूरे अध्याय में देखेंगे कि मूल्यह्रास क्या है, कैसे उत्पन्न होता है, क्या कारण है इसके, किन संपत्तियों पर ये लगाया जाता है, क्यों लगाया जाता है, क्यों मूल्यह्रास की गणना जरूरी है। मूल्यह्रास का सीधा-सीधा अर्थ अगर हम देखें तो किसी भी स्थायी संपत्ति के मूल्य में होने वाली कमी को मूल्यह्रास कहा जाता है। यहाँ हमको दो चीजों पर विशेष ध्यान देना है, एक तो स्थायी संपत्ति और दूसरा मूल्य में कमी। ये जो मूल्यह्रास है ये केवल और केवल स्थायी संपत्तियों के संबंध में ही प्रयोग किया जाता है, यानी स्थायी संपत्ति के मूल्य में होने वाली कमी को ही हम मूल्यह्रास मानते हैं।
यहाँ पर एक उदाहरण स्वरूप हम देखते हैं कि एक मशीन अगर हमने 1 जनवरी 2020 में पचास हजार रुपये में खरीदी थी और उसको हमने 31 दिसंबर 2021 को तीस हजार रुपये में बेच दी। यहाँ हम डिफरेंस देख रहे हैं कि बीस हजार रुपये का डिफरेंस आ रहा है, जिसको कि हम मूल्यह्रास बोलेंगे, ये तो हमने जान रखा है। वास्तव में ये जो मूल्यह्रास होता है ये इसलिए होता है ताकि हम मशीन के मूल्य में जो कमी हो रही है, लगातार हो रही है, निरंतर हो रही है, उसके लिए एक अलग से अकाउंट मेंटेन करके रखें, ताकि भविष्य में उस मशीन को रिप्लेस करके जब हमको दूसरी मशीन खरीदनी पड़े तो उतनी धनराशि हमारे पास मूल्यह्रास खाते के अंदर जमा हो, जिसको हम विड्रॉल करके एक नई वैसी ही मशीन खरीद पाएं। मूल्यह्रास की इस पूरी अवधारणा को और अच्छे से समझने के लिए आइए हम मूल्यह्रास से संबंधित कुछ परिभाषाओं को देखें।
जे एन कॉटर के अनुसार एक संपत्ति के मूल्य में किसी भी कारण से होने वाली धीरे धीरे तथा स्थायी कमी को ह्रास कहते हैं। विलियम पिकल्स के अनुसार संपत्ति के गुण, परिमाण अथवा मूल्य में स्थायी व निरंतर होने वाली कमी को मूल्यह्रास कहते हैं। एंड्रयू मुनरो के अनुसार घिसावट स्थायी संपत्ति की लागत के उस भाग को बताता है जो कभी वापसी पाने योग्य नहीं होता, जब संपत्ति को अंतिम रूप से हटा दिया जाता है।
तो आपने देखा कि विभिन्न विद्वानों ने माना है कि मूल्यह्रास स्थायी संपत्तियों पर लगाया जाता है और लगाया जाना जरूरी भी है। यहाँ पर हमको विशेष ध्यान रखना है कि मूल्यह्रास केवल स्थायी संपत्तियों से संबंधित होता है और मूल्यह्रास को लगाने के बहुत सारे कारण होते हैं। तो आइए हम मूल्यह्रास के लगाने के कारणों पर नजर डालें कि क्यों लगाया जाता है मूल्यह्रास। सबसे पहले हम देखते हैं कि संपत्तियों का निरंतर प्रयोग किया जाता है। हम चाहे भवन खरीदें, मशीनरी खरीदें, फर्नीचर खरीदें या मोटर व्हीकल के रूप में कोई स्थायी संपत्ति खरीदें, हम लगातार उनका प्रयोग करते हैं और लगातार उनका प्रयोग करते रहने से उसमें घिसावट आ जाती है, वो पुरानी हो जाती है। तो जाहिर सी बात है कि जैसे जैसे हम उसका प्रयोग करते जाएंगे, वो संप-, जो संपत्ति है वो पुरानी होती जाएगी, उसमें घिसावट आती जाएगी, तो उसके मूल्य में कमी आना स्वाभाविक है। मूल्यह्रास का दूसरा महत्वपूर्ण कारण है अप्रचलन।
कई बार बहुत सी संपत्तियाँ ऐसी होती है जो अप्रचलित हो जाती हैं, यानी उसकी जगह कोई और दूसरी मशीन ले लेती है। जैसे कुछ समय पहले हमने देखा कि जब कंप्यूटर आ गया प्रयोग में तो उस समय टाइपराइटर का जो प्रयोग होता था वो बिल्कुल बंद हो गया या कम हो गया। कंप्यूटर जो काम कर सकता था, जितनी स्पीड में काम कर सकता था, उतनी स्पीड में और उतने अच्छे से टाइपिंग मशीन काम नहीं कर सकती थी। यानी यहाँ पर हम प्रयोग कर सकते हैं अप्रचलन शब्द का। कंप्यूटर के आ जाने के कारण टाइपराइटर मशीन अप्रचलित हो गई। अब क्योंकि वो अप्रचलित हो गई, बहुत लोग उसका प्रयोग नहीं कर रहे हैं, तो उसकी वो जो मशीनरी है, टाइपराइटर जो है, भले वो बिल्कुल न्यू कंडीशन में हो, टॉप मॉडल की हो, लेकिन वो वैसा काम नहीं कर पा रही है जैसा कि कंप्यूटर कर पा रहा है। तो इसलिए उस टाइपराइटर के मूल्य में कमी होना स्वाभाविक है। तो यही कमी मूल्यह्रास कहलाएगी। एक कारण हो सकता है समय व्यतीत होने के कारण। हम पेटेंट जैसी संपत्तियों को देखते हैं, खदानें होती हैं, ये लीज पर प्राप्त की जाती हैं और ये जो टाइमिंग होता है इनका पट्टे का या लीज का, ये निश्चित होता है। एक कॉन्ट्रैक्ट के थ्रू एक निश्चित टाइम निर्धारित कर देते हैं कि इस समय के पश्चात ये लीज समाप्त हो जाएगी। तो जब वो लीज समाप्त होती है, जैसे जैसे जिस समय के उपरांत समाप्त होती है, उसी समय के आधार पर इन संपत्तियों में भी DEPRECIATION चार्ज किया जाता है। वैसे ही एक महत्वपूर्ण कारण है मूल पदार्थों की समाप्ति के साथ-साथ। इसका प्रयोग हम ऐसे संपत्तियों के लिए करते हैं जो हमेशा के लिए जिनका यूज हम नहीं कर पाते, कुछ निश्चित समय का भंडारण उनमें रहता है। जैसे एक उदाहरण के तौर पर हम देखें तो खदानें जो होती हैं, माइंस जो हैं, उनसे हम जो खनिज निकालते हैं, एक समय के पश्चात धीरे-धीरे फिर वो समाप्त होते जाते हैं। तो जैसे जैसे वो समाप्त होते जाते हैं, उनका DEPRECIATION हम कैलकुलेट करते जाते हैं, मूल्यह्रास हम उन पर उसी आधार पर आरोपित करते जाते हैं। यहाँ पर एक महत्वपूर्ण कारण है दुर्घटना। चाहे हम मोटर व्हीकल्स की बात करें, किसी फर्नीचर की बात करें या किसी अन्य मशीनरी की बात करें, हो सकता है अचानक से कोई दुर्घटना हो जाए, वो मशीन या मोटर व्हीकल या फर्नीचर क्षतिग्रस्त हो जाए। अब ऐसी कंडीशन में भले ही कल की डेट में आपने उन मशीनरी को या एसेट्स को परचेस किया हो, लेकिन आज अगर वो दुर्घटनाग्रस्त हो जाती है तो उसकी वैल्यू पूरी की पूरी ख़त्म हो जाएगी या कम हो जाएगी और डेप्रिसिएट हो जाए जिसको हम कह सकते हैं। तो हम ये नहीं कह सकते कि दो दिन या तीन दिन में इसकी वैल्यू इतनी कम क्यों हो गई, क्योंकि उसके पीछे एक महत्वपूर्ण कारण था कि वो संपत्ति दुर्घटनाग्रस्त हो चुकी है। फिर हम उसकी वैल्यूएशन करेंगे कि अब वो कितने की रही।
और जितने की उस संपत्ति को हमने खरीदा था और अब डेप्रिसिएट होने के बाद जो मूल्य उसका हमको मिल रहा है, दोनों के बीच का डिफरेंस मूल्यह्रास कहलाएगा और इसका कारण बनेगा दुर्घटना। जैसे एक उदाहरण के तौर पर मान लीजिए एक ट्रक 20 लाख रुपया में खरीदी एक व्यापारी ने। कब खरीदी? 1 जनवरी 2019 को। और 15 फरवरी 2019 को वो ट्रक दुर्घटना से क्षतिग्रस्त हो गई, यानी एक से डेढ़ महीने के बीच वो दुर्घटनाग्रस्त हो गई ट्रक और उसके लिए क्षतिपूर्ति हमको प्राप्त हुई मात्र 12 लाख, यानी कि 20 लाख की ट्रक और इतने कम टाइम में केवल हमको 12 लाख रुपए उससे प्राप्त हुए क्षतिपूर्ति के, तो 8 लाख रुपए कहाँ गया? ये जो डिफरेंस की अमाउंट है ये हो गई डेप्रिसिएट, यहाँ पर मूल्यह्रास लग गया और कारण इसका क्या बना? दुर्घटनाग्रस्त होना। वैसे ही मूल्यह्रास का एक महत्वपूर्ण कारण है बाजार में गिरावट। लेकिन ये जो गिरावट होती है वो स्थायी गिरावट होती है, शायद उसके बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएट होने या फिर से मूल्य के बढ़ जाने की संभावना बहुत कम होती है। हम देखते हैं कि फैशन के कारण या लोगों की डिमांड के कारण बहुत सी वस्तुएं ऐसी होती हैं जो बहुत जल्दी जल्दी मार्केट में आती हैं और जाती हैं। Electronic item, electric item, mobile phone जैसी जो चीज़ें हैं, आप देखते होंगे कि बहुत जल्दी जल्दी आ, ये अपडेट होते रहते हैं, बहुत जल्दी जल्दी इनमें चेंजेस आते रहते हैं और लोग अपने फैशन और शौक़ के आधार पर इनको आ, परिवर्तित करते जाते हैं, बदलते जाते हैं। यही कारण है कि इनके मूल्य में बहुत जल्दी जल्दी गिरावट आती जाती है। तो कई बार फैशन या लोगों की डिमांड के कारण भी वस्तुओं का मूल्य गिरता है और जितना उस वस्तु का मूल्य गिरता है, जितनी गिरावट आती है और जितने में उस वस्तु को परचेस किया गया था, दोनों के बीच के डिफरेंस को हम मूल्यह्रास मान लेते हैं, DEPRECIATION मान लेते हैं और इसका कारण हम मानते हैं कि बाजार में उस वस्तु के मूल्य में गिरावट आ गई। तो ये तो हमने कुछ ऐसे कारण देखे जो मूल्यह्रास का कारण बनते हैं। इसके अलावा और बहुत से कारण आप देखेंगे जिसके कारण किसी वस्तु का मूल्य घट जाता है, कम हो जाता है। मूल्यह्रास के कारणों को जान लेने के बाद अब आइए देखते हैं कि मूल्यह्रास की आवश्यकता क्यों महसूस की गई, क्या उद्देश्य है, क्यों बनाया जाए DEPRECIATION ACCOUNT, क्यों कैलकुलेशन की जाए DEPRECIATION की। सबसे पहला और महत्वपूर्ण कारण है उत्पादन लागत ज्ञात करने के लिए। जब एक उत्पादक किसी भी वस्तु का उत्पादन करता है तो उसमें बहुत सी चीजें जुड़ी होती हैं।
बहुत सारा कच्चा माल लगा होता है, श्रम लगा होता है, मजदूर उस पर काम करते हैं और साथ-साथ उसमें हम बहुत सारे अतिरिक्त वस्तुओं का प्रयोग करते हैं तो जाके किसी वस्तु का उत्पादन हो पाता है। लेकिन कहीं ना कहीं किसी मशीन का प्रयोग हुआ होगा, जिस भवन में उत्पादन हो रहा है उस भवन का प्रयोग हुआ होगा। तो ये जो मशीनें हैं, भवन है, ये स्थायी संपत्ति हैं। जिस तरह से आप मजदूर को मजदूरी दे रहे हैं, अन्य कर्मचारियों को वेतन दे रहे हैं, वैसे ही कुछ वैल्यूएशन उस मशीन की, कुछ वैल्यूएशन उस भवन के भी तो उस उत्पादन के लागत में जुड़नी चाहिए। तो DEPRECIATION के रूप में हम इन स्थायी संपत्तियों के लागत को मूल्यह्रास में जोड़ते हैं और यही मूल्यह्रास जुड़कर उत्पादन लागत का हिस्सा बन जाता है। दूसरा हम देखते हैं शुद्ध लाभ या हानि का निर्धारण करने के लिए। व्यापार में जो भी उत्पादन होता है, जब हम उसका विक्रय मूल्य निर्धारित करते हैं तो हम देखते हैं कि उत्पादन लागत और विक्रय मूल्य दोनों के बीच कुछ डिफरेंस होता है। उस डिफरेंस को हम प्रॉफिट बोलते हैं। मान लीजिए किसी वस्तु को बनाने में पाँच सौ रुपये पर यूनिट की लागत आती है। इस लागत में मूल्यह्रास भी शामिल है, जैसे कि हमने फर्स्ट पॉइंट में देखा, और इस वस्तु को हम छह सौ रुपये पर यूनिट में बेचते हैं, यानी कि हमको यहाँ पे प्रॉफिट कितने का हो रहा है, सौ रुपए का। लेकिन ये नेट प्रॉफिट तभी होगा, तभी कहलाएगा जब इसमें से DEPRECIATION घट चुका हो। जब हमने उत्पादन लागत ज्ञात की तो उसमें भी हमने DEPRECIATION को ऐड किया हो, शामिल किया हो, और उसके बाद हम उसको सेल में से घटाते हैं। उस टोटल, अ, प्रोडक्शन एक्सपेंस जो होता है, टोटल जो उत्पादन व्यय होता है, उसको जब हम विक्रय मूल्य से घटाते हैं तभी जाके हमको शुद्ध लाभ या शुद्ध हानि ज्ञात हो पाती है। तो मूल्यह्रास इसलिए भी जरूरी है कि हम किसी वस्तु पर शुद्ध लाभ या शुद्ध हानि कैलकुलेट कर सकें। एक महत्वपूर्ण बात हम देखते हैं यहाँ पर संपत्ति की पुनः स्थापना के लिए। एक मशीनरी पर जब हम DEPRECIATION कैलकुलेट करते हैं, साल दर साल हम उसकी कैलकुलेशन करते जाते हैं। हम एक एस्टिमेटेड लाइफ मान लेते हैं उस मशीनरी का, अनुमानित जीवन काल निर्धारण कर लेते हैं और जितना जीवन काल अनुमानित होता है उसके आधार पर हम DEPRECIATION कैलकुलेट करते हैं। अब इस DEPRECIATION अकाउंट में जो अमाउंट हम डालते जाते हैं वो अमाउंट एक फंड के रूप में हमारे पास जमा हो जाती है। जब वो मशीनरी खराब हो जाती है और हमको महसूस होता है कि हम नई मशीनरी हमको खरीदनी थी, तो हमने उस DEPRECIATION फंड में जो पैसा जमा किया है उस पैसे को यूज़ करके फिर हम नई मशीनरी परचेस कर सकते हैं। तो नई मशीनों की स्थापना के लिए या उनको खरीदने के लिए या संपत्ति की पुनः स्थापना के लिए इस तरह से DEPRECIATION अकाउंट बनाकर रखना जरूरी होता है।
एक महत्वपूर्ण बात यहाँ पर हम ये भी देखते हैं कि संपत्ति के उचित मूल्य के निर्धारण के लिए, जैसे कि हमने उदाहरण में देखा कि एक मशीन 1 जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे को एक लाख रुपए में खरीदी गई और फिर वही मशीनरी 1 जनवरी उन्नीस सौ संतानवे को अस्सी हजार रुपए में बेच दी गई। यहाँ पर प्रॉफिट या लॉस कैलकुलेट करने के लिए हम डायरेक्ट अगर उसको निकाल देते हैं, एक लाख में से अस्सी हज़ार माइनस कर देते हैं, तो हमको DEPRECIATION, हम ये तो मान लेते हैं कि बीस हज़ार रुपये हमको हानि यहाँ पर हो रही है, डेप्रिशिएट हो गया। लेकिन प्रॉफिट एंड लॉस के कैलकुलेशन के लिए हमको वो मूल्य चाहिए होता है जो उस संपत्ति का उस दिन का मूल्य होता है जिस दिन वो संपत्ति बेची गई, और उसके बाद हमने कितने रुपए में उसको बेचा, इन दोनों का डिफरेंस संपत्ति का शुद्ध लाभ, संपत्ति के विक्रय पर शुद्ध लाभ या शुद्ध हानि को कैलकुलेट करता है। एक उदाहरण के तौर पर यहाँ पर हम देखते हैं, एक मशीनरी 1 जनवरी 2020 को दस हजार रुपए में खरीदी गई और 31 दिसंबर 2021 को आठ हजार रुपए में बेच दी गई। हमने इस मशीन को 2020 और 2021 में यूज़ किया। दो साल तक ये मशीन हम यूज़ करते रहे। तो दो साल तक इस मशीन की कॉस्ट जो है वो दस हज़ार तो नहीं रहेगी। अगर इस पर 10% पर ईयर DEPRECIATION हम कैलकुलेट करते हैं तो इस मशीन पे फर्स्ट ईयर में 10,000 की मशीन पे 10% DEPRECIATION यानी कि 1,000 लगा और सेकेंड ईयर में फिर से 10,000 DEPRECIATION लगा 1,000, यानी 2,000 तो डेप्रिसिएट हो गया। 10,000 की मशीनरी में 2,000 डेप्रिसिएट हो चुका है, यानी जिस दिन हम उस मशीनरी को बेच रहे हैं उस दिन उसकी कॉस्ट है 10,000 माइनस 2,000 इक्वल टू 8,000। 8,000 जो अमाउंट है, जो वैल्यू है, वो उस डेट पे है जिस डेट पे वो मशीन बिक रही है। अब इसको हम कंपेयर करते हैं सेलिंग प्राइस से कि वो कितने में बिक रही है। तो यहाँ पर हमने देखा कि 8,000 में वो मशीन बिक रही है। 8,000 की कॉस्ट की मशीनरी 8,000 में बिक रही है, यानी कि ना तो यहाँ पे प्रॉफिट हो रहा है और ना ही, ना ही लॉस हो रहा है। अब इसी मशीन को मान लीजिए हम 12,000 में बेचते हैं, तो हम देखेंगे कि जिस दिन वो मशीन बिकी उस दिन उस मशीनरी की कॉस्ट कितनी थी, 8,000, और हम उसको बेच कितने में रहे हैं, सेलिंग प्राइस क्या है, 12,000, यानी इन दोनों के बीच का जो डिफरेंस है 4,000, वो हमारे लिए क्या हो जाएगा, प्रॉफिट।
इससे अपोजिट हम देखें, अगर इसी मशीन को हम यहाँ पर सिक्स थाउजेंड में सेल कर दें तो अब हम कंपेयर करते हैं कि मशीन की कॉस्ट कितनी है, एट थाउजेंड। मशीन हम सेल कितने में कर रहे हैं, सिक्स थाउजेंड। यानी यहाँ पर हमको जब हम मशीन को सेल कर रहे हैं तो हमको लॉस हो रहा है। तो मशीन की कॉस्ट ज्ञात करना बहुत ज़रूरी होता है प्रॉफिट एंड लॉस कैलकुलेट करने के लिए, और मशीन की कॉस्ट ज्ञात करने के लिए DEPRECIATION कैलकुलेट करना ज़रूरी होता है। तो एक तो ये कारण। एक अन्य कारण हम देखते हैं आयकर में छूट प्राप्त करने के लिए। जब हम इनकम टैक्स की कैलकुलेशन करते हैं तो ये देखा जाता है कि पूरे फर्म की कुल संपत्ति, कुल दायित्व कितना है, उन संपत्तियों में से करेंट एसेट्स कितनी हैं और लाइबिलिटीज़ कितनी है, फिक्स एसेट्स कितनी हैं। तो यहाँ पर जब हम फिक्स एसेट्स के कैलकुलेशन करते हैं तो यहाँ ज़रूरी होता है कि उनमें से DEPRECIATION माइनस करने के बाद ही उनकी वैल्यूएशन की जाए। तो इनकम टैक्स के लिए भी DEPRECIATION की कैलकुलेशन ज़रूरी होती है। एक महत्वपूर्ण आवश्यकता ये भी है कि वैधानिक प्रावधान के लिए, वैधानिक आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए मूल्यह्रास ज्ञात करना जरूरी होता है, क्योंकि कई बार ऐसे न्यायालयीन प्रक्रिया होती है जिसमें आपको प्रूफ करना होता है न्यायालय में कि आपके पास एक्चुअली कितनी संपत्ति है, कितनी दायित्व है, कंपनी की वित्तीय स्थिति कैसी है। तो उसके लिए स्थायी संपत्तियों पे DEPRECIATION माइनस करने के बाद ही हम उनकी एग्जैक्ट वैल्यू, एग्जैक्ट कॉस्ट पता लगा सकते हैं। तो ये इसलिए भी ज़रूरी होता है। और एक महत्वपूर्ण आवश्यकता या उद्देश्य हम कह सकते हैं कि आधुनिक मशीन को क्रय करने के लिए, जैसे कि हमने इसके पहले देखा, DEPRECIATION के रूप में एक छोटी सी अमाउंट साल दर साल हम उस मशीनरी पर काटते जाएंगे और DEPRECIATION फंड में हम उसको सेव करते जाएंगे। फिर हमारे पास इतनी अमाउंट जमा हो जाएगी कि आवश्यकता पड़ने पर, ज़रूरत होने पर हम उस अमाउंट से और अपडेट कोई मशीनरी और आधुनिक कोई मशीनरी हम खरीद सकें। तो ऐसे बहुत से उद्देश्य होते हैं जो कंपनी के लिए, प्रॉफिट के लिए, कंपनी को लाभ देने के लिए, उसकी आर्थिक स्थिति को बनाए रखने के लिए DEPRECIATION के कैलकुलेशन को बहुत ज़रूरी मानते हैं। तो यहाँ पर हमने देखा कि क्यों ज़रूरी है DEPRECIATION कैलकुलेट करना, क्या इसकी आवश्यकताएं थी और उद्देश्य। अब हम देखते हैं कि कौन से वो तत्व हैं जो मूल्यह्रास की राशि का निर्धारण करते हैं। यानी कि जब हम DEPRECIATION कैलकुलेट करना शुरू करते हैं तो कौन-कौन से ऐसे तत्व जरूरी हो जाते हैं। सबसे महत्वपूर्ण बात होती है संपत्ति की लागत मूल्य, यानी कि संपत्ति की कॉस्ट कितनी है, क्योंकि कॉस्ट पे हम DEPRECIATION कैलकुलेट करते हैं। कॉस्ट ही नहीं मालूम होगी तो हम किस पे DEPRECIATION कैलकुलेट करेंगे। तो जब हम संपत्ति के लागत मूल्य की बात करते हैं तो लागत यानी सीधा-सीधा संबंध क्रय मूल्य, कितने में हमने उस संपत्ति को क्रय किया। लेकिन क्या हम सिर्फ संपत्ति के क्रय मूल्य को लागत मान सकते हैं?
संपत्ति को खरीद के कहीं से हम अपने फर्म तक लाते हैं, उसको स्टैब्लिश करवाते हैं, उसके लिए अदर कुछ इक्विपमेंट की ज़रूरत पड़ती है तो उसको हम परचेस करते हैं, तो फिर हम इन सब चीज़ों को किसमें शामिल करेंगे? यहाँ हमको ध्यान में रखना होगा कि संपत्ति की लागत में संपत्ति का क्रय मूल्य, उसको लाने के व्यय, जहाँ पे हमने उसको परचेस किया वहाँ से अपने स्थान पे जहाँ पे हमको एस्टेब्लिश करना है वहाँ तक लाने के जो व्यय होते हैं, और प्लस इनको स्टैब्लिश करने के जो व्यय होते हैं, स्थापित करने के जो व्यय होते हैं, और साथ ही साथ हम इसमें कुछ ऐसे व्यय को भी शामिल कर लेते हैं, अदर इक्विपमेंट हम ऐसे कुछ खरीदते हैं जो संपत्ति को स्टैब्लिश करने के लिए ज़रूरी थे, तो यहाँ पर हम उसको भी संपत्ति की मूल लागत में शामिल कर लेते हैं। तो इन चारों पॉइंट्स के टोटल को हम संपत्ति की लागत यानी कॉस्ट ऑफ एसेट्स मानेंगे और उस कॉस्ट ऑफ एसेट्स पे ही हमको DEPRECIATION कैलकुलेट करना होता है। दूसरी महत्वपूर्ण बात होती है संपत्ति का अनुमानित जीवन काल। जब हम कोई संपत्ति खरीदते हैं तो एक हम अनुमान लगा लेते हैं कि लगभग पाँच साल, छः साल, सात साल चल जाएगी। जितनी उस मशीन की कैपेसिटी है, जितनी अच्छी टेक्निक्स उसमें यूज़ की गई है, और दूसरी बात कितना हमको उसको यूज़ करना है, कितनी ज़्यादा हमारे लिए उसकी उपयोगिता है, ऐसे कई चीज़ों के आधार पर हम एक अनुमान लगा लेते हैं कि संपत्ति का जीवन काल यानी कि इसकी एस्टिमेटेड लाइफ कितनी है। क्योंकि जब हम DEPRECIATION के कैलकुलेशन करते हैं तो इसी एस्टिमेटेड लाइफ को ध्यान में रखते हुए हम DEPRECIATION कैलकुलेट करते हैं। एक महत्वपूर्ण बात हमको यहाँ पर ध्यान रखनी होती है, अवशिष्ट मूल्य यानी कि स्क्रैप वैल्यू। जब हम उस मशीन को एक एस्टिमेटेड लाइफ कंप्लीट होने के बाद सेल करेंगे तो लगभग लगभग कितनी राशि हमको मिल जाएगी, कितना अमाउंट हम उससे रिसीव कर पाएँगे, ये होता है स्क्रैप वैल्यू। पुरानी मशीनरी को बेचने से जो अमाउंट हमको मिलती है वो अवशिष्ट मूल्य या स्क्रैप वैल्यू कहलाता है। जब हम मूल्यह्रास की गणना करेंगे तो यहाँ पर हमको स्क्रैप वैल्यू यानी कि अवशिष्ट मूल्य को ध्यान में रखना बहुत जरूरी होगा। आगे हम देखेंगे कि कौन-कौन से मेथड्स हम यूज करेंगे इस, अ, DEPRECIATION की कैलकुलेशन के लिए और कहाँ पर ये स्क्रैप वैल्यू, एस्टिमेटेड लाइफ, इन सब का यूज हम करेंगे। एक महत्वपूर्ण तत्व यहाँ पर आएगा संपत्ति का प्रयोग। किस तरह से उस संपत्ति का प्रयोग किया जा रहा है, कौन कर रहा है, कितना कर रहा है, क्षमता कितनी है उस संपत्ति के प्रयोग की, कितने साल वो चल पाएगी, किस तरह से प्रयोग किया जाए, ये सारी चीज़ें भी बहुत मायने रखती हैं DEPRECIATION के कैलकुलेशन में।
एक महत्वपूर्ण बात यहाँ पर आती है अप्रचलन की संभावना। हमने अप्रचलन के बारे में पढ़ा कि जब कोई नई मशीनरी आ जाती है, अच्छी टेक्नोलॉजी की कोई मशीनें आ जाती हैं तो पुरानी टेक्नोलॉजी को रिप्लेस वो कर देती हैं। ऐसी कंडीशन में वो अप्रचलित हो जाती हैं, उनका मूल्य कम हो जाता है और इसी कमी को हम मूल्यह्रास यानी कि DEPRECIATION कहते हैं। अब जिन मशीनों के जितने जल्दी अप्रचलित हो जाने की संभावना रहती है उन मशीनों पर उतना ही ज़्यादा DEPRECIATION कैलकुलेट करना पड़ता है, यानी रेट ऑफ DEPRECIATION जो होता है, मूल्यह्रास की दर जो होती है वो थोड़ी सी ज़्यादा होती है उन मशीनरी पर जिनके अप्रचलन होने की, जल्दी अप्रचलित हो जाने की संभावना होती है। तो अप्रचलन होने की संभावना को भी मूल्यह्रास की कैलकुलेशन में हमको ध्यान में रखना पड़ता है। इसी तरह से हम यहाँ पर विनियोजित पूंजी पर ब्याज की दर को भी ध्यान में रखते हैं। जिस स्थायी संपत्ति के खरीदने पर या उस पर विनियोग करने पर जितनी ज़्यादा ब्याज हमको, जितना ज़्यादा इंटरेस्ट हमको देना पड़ रहा है, उतने ज़्यादा परसेंटेज पे हम उस मशीनरी के लिए DEPRECIATION कैलकुलेट करेंगे, क्योंकि इंटरेस्ट की जो वैल्यू है, इंटरेस्ट हम जो पे कर रहे हैं वो भी कहीं ना कहीं उस मशीन के कॉस्ट में जुड़ा, तो यहाँ पर फिर हमको DEPRECIATION भी अतिरिक्त यानी कि बढ़ी हुई मात्रा में कैलकुलेट करना पड़ेगा, तभी भविष्य में हम उतना फंड जमा कर पाएँगे कि वैसी ही एक नई मशीनरी परचेस कर सकें। फिर हम यहाँ पर देखते हैं संपत्ति पर पूंजीगत व्यय, यानी कितनी महँगी वो संपत्ति है, कितने में खरीदी गई है। बहुत महँगी संपत्ति है तो ज़्यादा बढ़ी हुई दर पर हम DEPRECIATION कर, कैलकुलेट करते हैं। सस्ती संपत्ति है तो उस पर हम थोड़ी सी कम रेट में DEPRECIATION कैलकुलेट करते हैं। लेकिन ये जो हमने पॉइंट्स यहाँ पर देखे, ये ऐसे पॉइंट है जब हमको DEPRECIATION कैलकुलेट करने के लिए या DEPRECIATION की दर का निर्धारण करने के लिए इन सबको ध्यान में रखना बहुत जरूरी होता है। आइए अब देखते हैं कि DEPRECIATION की विशेषताएं, इनके कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, विशेषताएं क्या हैं इनमें। तो एक तो हमको ये दिखाई देता है कि स्थायी संपत्ति से संबंधित है। जब हमने इसकी परिभाषाएँ देखी, जब हम इसके अर्थ को जान रहे थे, तब हमने देखा कि ये केवल स्थायी संपत्ति यानी फिक्स एसेट से संबंधित है। दूसरा इसकी विशेषता हम देखते हैं कि निरंतर प्रक्रिया है, यानी हर साल हमको DEPRECIATION कैलकुलेट करना पड़ता है, करना चाहिए, जितनी उस संपत्ति का जीवन काल है, जब तक वो संपत्ति चल रही है, जब तक हम उसको रिप्लेस नहीं कर देते तब तक हम उस पर DEPRECIATION कैलकुलेट करते रहते हैं, यानी कि ये एक निरंतर प्रक्रिया है। ऐसे ही हम देखते हैं कि स्थायी कमी को प्रदर्शित करता है, यानी वो जो कमी, वो जो डिडक्शन हमने कर दिया DEPRECIATION के रूप में, वो कहीं से फिर कवर नहीं हो सकता। एक बार संपत्ति का मूल्य घट गया तो फिर वो घटता है, बढ़ता नहीं है।
फिर हम यहाँ पे देखते हैं इसकी विशेषता के रूप में कि एक व्यय है ये। जैसे हम बहुत सारे व्यय देखते हैं, व्यापार में बहुत सारे व्यय होते हैं। हम, हमने देखा कि प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में और ट्रेडिंग अकाउंट में हमने बहुत सारे direct and indirect expenses calculate किए और लिखे। तो वैसे ही उन्हीं व्यय की तरह DEPRECIATION भी एक व्यय है, क्योंकि ये उत्पादन के बाद और विक्रय के बीच के व्यय को हम इसके अंतर्गत शामिल करते हैं। तो इसको हम अप्रत्यक्ष व्यय मानते हुए प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट साइड में लिखते हैं। तो एक प्रकार का ये व्यय है, इसको हमको यहाँ पे ध्यान में रखना है। और दूसरी बात, ये पुस्तकीय मूल्य यानी कि बुक वैल्यू से रिलेटेड होता है। हमको DEPRECIATION कैलकुलेट करते समय उसके परचेज प्राइस से कोई लेना देना नहीं है। हमको ये देखना है कि जिस दिन हमने उस संपत्ति को बेचा, सेल किया, उस दिन उसकी बुक वैल्यू यानी उस दिन उसकी लागत कितनी थी, और इसी आधार पर हम DEPRECIATION की कैलकुलेशन करते हैं। वैसे ही एक और महत्वपूर्ण विशेषता इसकी यह है कि संपत्ति का जीवन काल इसमें बहुत महत्वपूर्ण स्थान रखता है, और जब तक ये संपत्ति चलती है, जितना उसका जीवन काल होता है, तब तक हम DEPRECIATION कैलकुलेट करते रहते हैं। तो ये हमने DEPRECIATION यानी कि मूल्यह्रास की कुछ विशेषताएं देखी। तो आइए देखते हैं मूल्यह्रास, अप्रचलन और उच्चावचन में अंतर क्या है।
मूल्यह्रास, अप्रचलन एवं उच्चावचन में अंतर। सामान्यतः मूल्यह्रास, अप्रचलन एवं उच्चावचन का प्रयोग एक ही अर्थ में किया जाता है, पर आपस में ये अलग-अलग हैं। इनमें अंतर हम इस प्रकार कर सकते हैं। अंतर का आधार पहला, कारण के आधार पर मूल्यह्रास प्राकृतिक प्रकोप, समय और निरंतर प्रयोग के कारण संपत्ति के मूल्य में होने वाली कमी को कहते हैं। कारण के आधार पर अप्रचलन संपत्ति के पुराने हो जाने के कारण या नवीन आविष्कारों के कारण पुरानी संपत्तियों का प्रयोग नहीं करने पर होता है। कारण के आधार पर उच्चावचन संपत्ति के मूल्यों में बाजार की गतिविधियों के कारण होने वाले उतार चढ़ाव को कहते हैं। स्वभाव के आधार पर मूल्यह्रास संपत्ति के प्रयोग के अनुसार निश्चित किया जाता है। स्वभाव के आधार पर अप्रचलन में अनिश्चितता रहती है, अचानक परिवर्तित होता है। स्वभाव के आधार पर उच्चावचन बाजार की मांग में परिवर्तन के अनुसार मूल्य परिवर्तित होते रहते हैं।
लेखा के आधार पर मूल्यह्रास लाभ हानि खाते में व्यय के रूप में प्रविष्ट किए जाते हैं, जबकि लेखा के आधार पर अप्रचलन अप्रचलन के अंतर्गत इसकी हानि पूंजीगत हानि मान ली जाती है। लेखा के आधार पर उच्चावचन किसी भी प्रकार का लेखा नहीं होता है। निश्चितता के आधार पर मूल्यह्रास निश्चित हो, निश्चितता के आधार पर मूल्यह्रास होना निश्चित है। निश्चितता के आधार पर अप्रचलन होना निश्चित नहीं है, क्योंकि यह नए आविष्कारों पर निर्भर करता है। निश्चितता के आधार पर उच्चावचन भी अनिश्चित होता है। निष्कर्ष के आधार पर मूल्यह्रास अप्रचलन एवं उच्चावचन दोनों को शामिल करता है, जबकि अप्रचलन निष्कर्ष के आधार पर ह्रास व उच्चावचन पूर्ण रूप में नहीं आते हैं। उच्चावचन निष्कर्ष के आधार पर अप्रचलन या ह्रास नहीं माना जाता।
आपने देखा कि मूल्यह्रास, अप्रचलन और उच्चावचन में किस प्रकार हम अंतर दर्शा सकते हैं। यहीं पर अगर हम देखें कि अप्रचलन यानी कि अब वो प्रचलित नहीं है, या हम कहें कि गत प्रयोग पहले उसका प्रचलन था, लेकिन फिर भी इनमें हम कुछ अंतर ढूंढ सकते हैं। तो आइए देखें अप्रचलन और गत प्रयोग में क्या अंतर है।
अप्रचलन एवं गत प्रयोग में अंतर। पहला कारण, नई संपत्ति के आविष्कारों के कारण पुरानी संपत्ति का अप्रचलन हो जाता है, जबकि समय के व्यतीत होने से पट्टे पर ली गई संपत्ति, ठेका आदि का मूल्य कम हो जाता है। दूसरा, प्रतिस्थापन के आधार पर अप्रचलन में नई मशीनों की प्रतिस्थापन की जाती है, जबकि गत प्रयोग के अंतर्गत पुरानी मशीनों के पुराने मॉडल से भी काम लिया जा सकता है। कार्यक्षमता के आधार पर अप्रचलन में पुरानी मशीनें घिस जाती हैं तथा उनकी कार्यक्षमता कम हो जाती है। गत प्रयोग के आधार पर मशीनों में प्रयोग, मशीनों के प्रयोग न करने पर भी मूल्य में समय व्यतीत होने के कारण कमी आ जाती है और कार्यक्षमता यथावत रह जाती है। निश्चितता के आधार पर अप्रचलन में अनिश्चितता बनी रहती है, जबकि गत प्रयोग के अंतर्गत निश्चितता के आधार पर गत प्रयोग में मूल्य में कमी निश्चित होती है।
तो आपने देखा अप्रचलन और गत प्रयोग सोचने समझने में एक से लगते हैं, लेकिन फिर भी इनमें काफी डिफरेंस है। अब हम देखेंगे कि अगर दर के साथ प्रतिवर्ष दिया गया है तो, और अगर मूल्यह्रास की दर के साथ प्रतिवर्ष शब्द नहीं दिया गया है तो मूल्यह्रास की कैलकुलेशन में क्या अंतर आ जाएगा, आइए देखते हैं।
प्रतिशत प्रतिवर्ष की दर एवं प्रतिशत की दर में अंतर। शब्दों के आधार पर प्रतिशत प्रतिवर्ष में दर में प्रतिवर्ष सालाना वार्षिक शब्द जुड़ा रहता है, जबकि प्रतिशत के साथ प्रतिवर्ष सालाना या वार्षिक शब्द नहीं जोड़ा जाता। अवधि के आधार पर प्रतिवर्ष प्रतिशत में समयानुसार हास लगाया जाता है। मूल्यह्रास का संबंध मशीन के कार्य करने की अवधि से होता है, जबकि प्रतिशत के अंतर्गत अवधि का संबंध समयानुसार ह्रास से नहीं होता है तथा कार्य करने की अवधि से भी इसका कोई संबंध नहीं रहता। क्रय तिथि के आधार पर प्रतिशत प्रतिवर्ष मशीन की क्रय तिथि से हिसाब कर तैयार करने की तिथि तक ह्रास लगाया जाता है, जबकि प्रतिशत के अंतर्गत क्रय तिथि से संबंध न रखते हुए मध्य में खरीदने पर भी पूरे वर्ष का ह्रास अपलिखित किया जाता है। फोर्थ, वर्ष के अंत में शब्द के आधार पर वित्तीय वर्ष में यदि मशीन या संपत्ति कारखाने में कार्यरत नहीं है तो उस पर ह्रास बिल्कुल नहीं काटते हैं, जबकि प्रतिशत के अंतर्गत मध्य में क्रय की गई मशीन यदि वर्ष के अंत में कारखाने में है तो पूरे वर्ष का ह्रास काटा जाता है। मशीन के विक्रय की स्थिति में प्रतिशत प्रतिवर्ष शब्द होने पर मशीन को बीच में बेचने पर मशीन जितने दिन उपयोग में लाई गई उतनी अवधि का ह्रास लिखा जाता है। उदाहरण के लिए मशीन 30 जून को बेची गई है तो इस पर छह माह का ह्रास लगाया जाएगा यदि कंपनी अपने लेखे 1 जनवरी से 31 दिसंबर तक रखती है। प्रतिशत के आधार पर विक्रय की स्थिति में मशीन को बीच में बेचने पर बेची हुई मशीन पर चालू वर्ष का बिल्कुल भी ह्रास अपलिखित नहीं किया जाता। जैसे कि अगर 31 मार्च को मशीनरी बेची गई है तो इस पर तीन माह का ह्रास नहीं लगाएँगे, बल्कि पूरे वर्ष का ह्रास लगाया जाएगा। उदाहरण के लिए मशीनरी 31 मार्च को बेची गई है, इस पर तीन माह का ह्रास नहीं लगाया जाएगा।